ग्रामेणों ने मिलकर की मिसाल पेश सौ साल से जादा पुरानी बावडी का किया जिर्नोधार जिससे गर्मियों के दिनों में चिल्चिलाती गर्मी में पशु पक्षियों और स्थानी लोगों को होती रहे पानी की अपूर्ती 10-15 सालों से बंद हो चुकी बावडी जिहां चिल्चिलाब लासपूर की गराम पंचायत खरकड़ी के उपर धान कमल सहेगल और स्वयम सहायक स्मो और संत नीराकारी मिशन के सबी स्थ्यों ने मिलकर एक-एक बहुत बड़ी मिशाल पेश की है यह बावडी आसे लगबग 100 साल पहले बनी हुई जिसको कई बार लोगों के सयोग से साफ किया जाता था प्रन्तु यह बावडी 10-15 सालों से बंद हो चुकी थी जिसमें काफी मलवा बड़ा हुआ था जैसे ही यहां पर जंगली जानवर छोटे छोटे पशु पक्सी और पालतू जानवरों के लिए पाने की विवस्ता नहीं थी वैसे ही लोगों ने मिलकर इस पावडी को साफ करने का निर्णे लिया और सभी ने इस कार्य को बहुत ही सही तरीके से किया यह ने लिया कि आगे के लिए भी हम समाच के लिए ऐसे ही कार्य करते रहेंगे मैं उपवर्धान ग्राम पंचैर खरकड़ी आज हमारे गाउं बठेड में सो साल से उपर जो बहुडी थी उसको ग्राम पंचैर खरकड़ी में बने सोई सहता समू और संत निरंकारी मिशन के सभी सदस्यों ने मिलकर यह कार्या किया जिसमें गर्मियों के दिनों में जंगली जानबरों के लिए और पशुपक्षियों के लिए पानी की कोई सुप्धा उप्रब्द नहीं है तो इसके इसका रेको करने के लिए सभी ने अपना योगदान दिया पंचैत खरकड़ी में मैं रिनकुमारी समू की सदस्य हूं हमारे गाउं में पानी की बहुत कमी है हमें तो हमारे बड़े बजुर्गों ने बताया कि यहां पर सो साल पुरानी बावड़ी है तो हमारे सभी ग्राउं बासियों ने और गाउं की महिलाओं ने इस बावड़ी को सवारने में हमारी मदद की तथा हमारे उपपरधान ने हमारा बहुत देवी शीव गोरी ग्रूप समूग की सचिब हमने यहां पर सो साल से पुरानी बावड़ी को साप किया है जहां पर गर्मियों में पानी की कमी के कारण हमने यह पशुपक्षी और जीब जन्तूं के लिए इस बावड़ी का कारे किया है जिसमें ग्रान पंचायत खरकडी का उपपरधान कमल देव और मेरे सासमूग की सभी महिलाओं ने सहयोग दिया है